शाहीन बाग एक बार फिर से चर्चा का केंद्र बनने जा रहा है। यहां पर बुलडोजर चलने जा रहा है और यह कार्रवाई आज से शुरू होगी और अगले 13 May तक जारी रहेगी। ये सब कुछ हो रहा है इसलिए क्योंकि अतिक्रमण को लेकर के दिल्ली की जो व्यवस्था है, एमसीडी है, वो बड़ी सख्त हो गई है और कोर्ट का भी आदेश आ गया है कि शाहीन बाग समेत जिन इलाकों में अतिक्रमण है वहां से अतिक्रमण जल्द से जल्द हटाया जाए। दिल्ली पुलिस की तरफ से कंफर्मेशन का इंतजार था एमसीडी को और आज अभी एक घंटे पहले यह सूचना आई कि दिल्ली पुलिस इस बात के लिए तैयार हो गई है कि वो एमसीडी को शाहीन बाग में प्रोटेक्शन देगी और एमसीडी के जो बुलडोजर हैं वो जाकर के वहां पर अतिक्रमण खत्म कर सकेंगे। और एमसीडी की तरफ से भी यह बयान जारी किया जा चुका है कि हमारे बुलडोजर तैयार हैं, हम सारी तैयारी कर चुके हैं और शाहीन बाग से अतिक्रमण को हटाया जाएगा। आइए बताते हैं आपको क्या है पूरी खबर और किस तरीके से शाहीन बाग में अतिक्रमण को हटाया जाएगा और अतिक्रमण का मसला दिल्ली में क्या है। नमस्कार, मेरा नाम है अनुराग मिश्रा और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। तो समाचार एजेंसी एएनआई ने तकरीबन एक घंटे पहले ट्वीट के जरिए यह कंफर्म किया है कि दिल्ली पुलिस आज शाहीन बाग इलाके में अतिक्रमण हटाने के लिए एमसीडी को जो सुरक्षा की लिए फोर्स की जरूरत है वो मुहैया करवाएगी। बताया गया है कि दिल्ली पुलिस के लोग अतिक्रमण कार्य में मदद करने के वास्ते वहां शाहीन बाग में पहुंच भी चुके हैं और जल्द ही बुलडोजर वगैरह के साथ कार्रवाई शुरू की जा सकती है। शायद जब आप ये वीडियो देख रहे हो तो दिल्ली में इसकी कार्रवाई भी शुरू कर दी गई हो। वहां पर निगम के अफसर भी हैं और साथ में जो बुलडोजर पहुंचने थे वो भी धीरे धीरे पहुंचने शुरू हो गए हैं। और जो एमसीडी सेंट्रल जोन के अस्थायी समिति के अध्यक्ष राजपाल हैं वो भी वहां पर पहुंचे हुए हैं और उनका भी बयान आया है कि नगर पालिका अपना काम करेगी, हमारे कार्यकर्ता यानी कि नगर पालिका के जो कार्यकर्ता हैं और अधिकारी सभी लोग तैयार हैं, निगम की टीमें और बुलडोजर भी तैयार हैं और कार्रवाई के लिए अभी हम लोग बढ़ रहे हैं। Tughlakabad, Sangam Vihar, new friends colony या शाहीन बाग जिसको कह लें, यहां पर जिन इलाकों में भी अतिक्रमण है वहां से अतिक्रमण हटाए जाने की पूरी तैयारी एमसीडी की तरफ से कर दी गई है। अब शाहीन बाग चर्चा का केंद्र सीएए प्रोटेस्ट के बाद बना था। उस दौरान वहां पर जो कुछ हुआ उसके बाद पूरे देश में कई महीनों तक शाहीन बाग की चर्चाएं छाई हुई थी। जिसको नहीं पता था उसको भी शाहीन बाग के बारे में पता चल गया है। तो इसीलिए शाहीन बाग की खबर अहम हो जाती है क्योंकि वहां पर राजनीतिक घटनाक्रमों के लिए जाना जाता है। एक मजहबी जो एक तरीके से राजनीति की जाती है उसका केंद्र दिल्ली में शाहीन बाग एक वक्त के लिए बना था। और अब फिर से जब अतिक्रमण हटाया जाएगा तो उसके बाद भी जाहिर है कुछ ना कुछ बोल बतर गई या बयान या बातचीत आएगी उससे निकल करके। अब शाहीन बाग में जो बुलडोजर चलने का डर है वो साफ दिखाई दे रहा है। जहांगीरपुरी में जो कुछ हुआ उससे लोग बचना चाहते हैं, इसी वजह से जो सड़कों पर सामान लोगों ने लगा रखा है, ठेले अपने लगा रखे हैं, दुकानें लगा रखी हैं, वो सब कुछ हटाना शुरू कर दिया है। दुकानों का जो बिखरा सामान है वो भी हटाना शुरू कर दिया है और साथ ही साथ लोग अपने घर का नाप तौल भी करने की तैयारी में जुटे हैं कि कितना इलाका हमारा टूटने वाला है अगर बुलडोजर की कार्रवाई होती है। और दूसरी तरफ एमसीडी की तरफ से यह कंफर्म किया जा चुका है कि आज बुलडोजर चलाया जाएगा और अतिक्रमण जो है उसको हटाया जाएगा और आज ही नहीं तेरह तारीख तक ये बुलडोजर लगातार चलते रहेंगे और शाहीन बाग इलाके के तमाम अतिक्रमण को हटाने की तैयारियां करते रहेंगे और धीरे धीरे उस अतिक्रमण को हटाया जाएगा लोगों का साथ लेकर के। अब इसको लेकर के राजनीति क्या होगी, क्या फिर से एक तरीके से हाई कोर्ट में लोग जाएंगे और उसको लेकर के स्टे ऑर्डर लेकर के आएंगे, उस पर भी बातें होंगी। राजनीति क्या कैसे इस पर पलट करवट लेगी, जो प्रदेश के मुखिया हैं दिल्ली के अरविंद केजरीवाल और एमसीडी के जो लोग हैं वहां पर भारतीय जनता पार्टी की सत्ता है, तो क्या उनके बीच कोई क्लैश हमको देखने को मिल सकता है? हालांकि अरविंद केजरीवाल के नियंत्रण में बहुत कुछ होता नहीं है, लेकिन फिर भी बोल बतकही करने के लिए अरविंद केजरीवाल सामने आ ही जाते हैं। अब देखने वाली बात होगी कि एमसीडी में क्या होता है, कार्रवाई का नतीजा क्या होता है, उस पर हमारी नजर बनी रहेगी, उस पर हम लगातार बात करते रहेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। आपकी राय क्या है जो अतिक्रमण हटाए जा रहे हैं और उसको लेकर के जो सियासत हो रही है, कमेंट बॉक्स में उसको बता सकते हैं। और आपको क्या लगता है कि दिल्ली में अतिक्रमण हटाया जाना सही है या गलत, और किन मायनों में वो फायदेमंद साबित हो सकता है, कमेंट बॉक्स में वो भी बता सकते हैं और वीडियो भी जरूर साझा करिएगा। फिलहाल के लिए इतना ही। मेरा नाम अनुराग मिश्रा है, आप जनता जंक्शन देख रहे थे, कैमरे पर मेरे साथ ओम प्रकाश थे। शुक्रिया।